वेलकम टू टेक एशपड फिर सस्वागते आपका इलेक्टरिक वीकल की नई दुनिया में रस्ते की कमणी मिरो ने सीटी के लिए कॉंसेप्ट कार बनाई है जिसको कमणी ने नाम दिया है मिरो पेराडोक्स मिरो दिखने में जितनी छोटी है उतनी ही कमाल की है ये कार दोस्तों पेराडोक्स को ट्रैफिक को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है क्योंकि ये कार छोटी सी छोटी जगह में आइस्ता निकल सकती है MIRO Paradox को आप बाइक पार्क की जगाह में भी आप इस कार को पार्क कर सकते हो इतनी चोटी है ये कार दोस्तों MIRO नहें तीन तरह की कार मार्केट में उता रही है जिसमें एक MIRO PROYECTOR जिसके उपर हमने पहले वीडियो बना चूके हैं इसके लिंक वीडियो के डिक्सेशन में दी हुई है। दूसरी है मिरू स्टाइल और पेराडोक्स। ये तीनों कार कमरी ने ट्राफिक को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया है। पेराडोक्स सबसे छोटी कार होने के बावजूद इसमें 4 सीट डी गई है। जो काफी काबिल तारीफ है। पर साथ में कमरी ने इस कार को 3D प्रिंट में डिजाइन किया है। जो वा कई दूसरी कारों से अलग बनाता है। दूसरे कार 2.7 मिटर से भी कम लंबी है। अगर आपको बाहर निकलना है तो इस कार में में डोज पीछे की दरब जया गया है। जहाँ से आप बाहर निकल सकते हो। और आगे के साई जो छोटे छोटे डोल्स दिये गये हैं जो इस कार की सोबा और भी बला देता है। दोस्तो इस कार को आप सबसे ज़्यादा पिकनिक एरिपोर्ट और ओफिस जाने के लिए यूज़ कर सकते हो ये आप पे लिए बेस्ट ओप्शन हो सकता है दोस्तो आप अपनी स्मॉल फिमिली के साथ चार लोग आराम से सफर कर सकते हैं वो भी कॉंफरेबल सीट के साथ दोस्तो मिरों की पेराडोक्स का एंकरियस इतना कमाल का दिया गया है लाइक कुछ रोल सोइस जैसा दिखता है दोस्तो पेराडोक्स की कम लंबाई के बावजूद ये कार लंबी कारों के बराबर सुरक्सा देती है जो काफी बढ़िया है तो दस्तों मिलोग के पेराडोक्स कार आपको कैसी लगी हमें कमेंट करकर ज़रूबत है वीडियो बसन लाइक कर दीजिए और अब तक हमने हमारी चैनल टेकेश पोटकर सब्सक्राइब नहीं के तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे टेक केर बाई